आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो हमारा लॉकडाउन चल रहा है इस टाइम पे, सभी घर पे हैं, स्कूल बंद है, एग्ज़ाम पोस्टपोन हो रखे हैं। और कल जो वीडियो बनाई थी उसकी कमेंट्स को पढ़ के मुझे ऐसा महसूस हुआ कि ज़्यादातर सभी बच्चे पढ़ाई छोड़ चुके हैं। और इसमें तुम्हारी गलती बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि तुम्हारी जगह अगर मैं भी होता, अगर मैं स्टूडेंट होता और मेरे साथ सेम सिचुएशन होती, ऐसे हालात होते, तो शायद मेरा भी मन नहीं करता पढ़ने का। क्योंकि ऐसा जब हो जाता है तो पढ़ाई का मन नहीं करता है बिल्कुल भी। और न्यूज़ वगैरह आप देखते होंगे तो दिमाग और ज़्यादा ख़राब हो जाता है और ये सारी चीज़ें सोच सोच कर भी कहीं ना कहीं डिप्रेशन की तरफ जाते हैं हम। तो कल की वीडियो के सभी कमेंट्स को मैंने बहुत अच्छे से पढ़ा, उसमें कमेंट्स को पढ़ने के बाद यही चीज़ महसूस हुई कि बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो देखिए, आपके इन समस्याओं को देखते हुए मैंने एक टाइम टेबल आपको बताने वाला हूँ। हालांकि मैं टाइप करके कुछ भी नहीं लाया हूँ, मैं आपको बिल्कुल साथ के साथ बताते चलूँगा, आप मेरी बातों को समझने की कोशिश करना। देखिए, आपके जो एग्ज़ाम है वो पूरी तरीके से पोस्टपोन हो रखे हैं, आप सभी जानते हैं। अब आपके पास भाई पोस्टपोन होने के बाद एग्ज़ाम, आपके पास दो ही रास्ते बचे हुए हैं। या तो आप बिल्कुल ही स्टडी छोड़ दो कि आप आपको अभी आप मतलब जब आपकी एग्ज़ाम की डेट आ जाएगी आप उस दिन से पढ़ना स्टार्ट करो, ठीक है, यानी कि जिस दिन से आपकी एग्ज़ाम की डेट आ जाएगी आप उस दिन से पढ़ना स्टार्ट कर दोगे। या तो आपके पास एक रास्ता ये है, ध्यान से समझना मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। दूसरा रास्ता आपके पास ये है कि आप मतलब रेगुलर स्टडी करते रहो, पर समस्या यहाँ पे रेगुलर में ये आएगी कि पढ़ने का मन ही नहीं करता, तो कैसे रेगुलर कर सकते हैं। पहले की तरह जो फ्लो बना हुआ था पढ़ाई का, लगातार हम पढ़ते थे आठ आठ घंटे, छः छः घंटे, यहाँ तक कि रात के अगर मैं बारह एक बजे एक बजे भी मैं वीडियो अपलोड करता था कभी कभी, तो उस टाइम पे भी बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ जाते थे, यानी कि बच्चे जगे होते थे और कई सारे बच्चे उस टाइम पे पढ़ रहे होते थे। लेकिन अब वो वाली बात रही नहीं है। सबके साथ मतलब कहीं ना कहीं दिल टूट जाता है या फिर कहीं ना कहीं हम डीमोटिवेट हो जाते हैं और धीरे धीरे डिप्रेशन की तरफ जाने लग जाते हैं, नहीं हो पाती वाली पढ़ाई। तो उसका मैंने आपको तरीका बताया था, मैंने कल की वीडियो में आपको एक बात कही थी कि आप एकदम से पढ़ाई बंद मत करो। बहुत सारे बच्चों ने ये कहा है कमेंट में कि सर जिस दिन से एग्ज़ाम हमारे पोस्टपोन हुए उस दिन से किताब नहीं खोल के देखी। बहुत सारे हैं जो कह रहे हैं कि अभी तो बिल्कुल ही पढ़ना बंद कर दिया, बिल्कुल ही नहीं पढ़ा। तो अगर आप ऐसे कर रहे हो तो भाई प्लीज़ ऐसा मत करो, ठीक है। आपको बाद में दिक्कत हो सकती है। मान लो अगर दो महीने बाद, चार महीने बाद, एक महीने बाद अगर हालात ठीक होने लग जाते हैं और आपके एग्ज़ाम की डेट हो जा आ जाती है और फिर उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। आप सोचोगे कि भाई मैं आ, उस जब डेट आएगी तब से पढ़ूंगा, हो सकता है आपको ज़्यादा टाइम ना मिले और फिर आप जो पीछे लगातार पढ़ते आ रहे थे तब तक तो ठीक था, लेकिन पढ़ना बंद कर दिया तो हो सकता है जो चीज़ें तुम्हें बहुत अच्छे से आती हो वो भी भूलने लग गए हो, तो ऐसा बिल्कुल हो जाता है। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि आप रेगुलर पढ़ो। अब यहाँ पे ये है कि भाई पहले आप छः घंटे पढ़ते थे, हो सकता है कुछ बच्चे आठ घंटे पढ़ते हो, कुछ बच्चे चार घंटे पढ़ते हो, कुछ बच्चे दो घंटे पढ़ते हो। सभी का देखो अपना अलग अलग होता है, कोई ज़्यादा पढ़ता है कोई कम पढ़ता है, लेकिन रेगुलर पढ़ते थे। तो यहाँ पे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप एक काम कर सकते हो कि आप रेगुलर तो पढ़ो लेकिन आप टाइम कम कर दो। आप अपने दो तीन सब्जेक्ट ले लो, जैसे आपका पहला पेपर इंग्लिश का था, ठीक है, दूसरा पेपर आपका Physical education का था, तीसरा पेपर आपका पॉलिटिकल साइंस का था, इस तरीके से था। और आगे के पेपर आपके एक्स वाई जेड जो भी है, तो आप स्टार्टिंग के दो तीन एक दो सब्जेक्ट ले लो, क्योंकि देखो डेट शीट आपकी दोबारा से आएगी, अगर भविष्य में पेपर होता है तो डेट शीट फिर से आएगी, आपकी तारीखें बदल जाएगी जो आपके पेपर हैं, हो सकता है सब्जेक्ट ऊपर नीचे भी कर दें, अभी कंफर्म नहीं कहा जा सकता, लेकिन आपका पहला पेपर तो फिक्स होता है कि पहला पेपर आपका इंग्लिश का ही होता है हमेशा, और शायद इंग्लिश का ही होगा आगे भी, इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता। आगे के पेपरों में थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है अगर सीबीएसई ने किया तो, वरना आपकी सेम डेट शीट रह सकती है, इसी मतलब इसी क्रम में रह सकती है। तो आप एक दो तीन सब्जेक्ट ले लो भाई, आप दस मिनट ही पढ़ लो डेली के, बीस मिनट ही पढ़ लो, इतना ही पढ़ लो। अगर आप तीस मिनट भी पढ़ लेते हो, दस बीस तीस जो भी आप पढ़ना चाहते हो, आप डेली पढ़ो, मतलब एक कंसिस्टेंसी जो बनी हुई थी उस चीज़ को ना तोड़ो मत, ठीक है। मैं मान रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं, पता नहीं क्या क्या है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है लोगों के साथ, लेकिन अगर तुम्हारे पास टाइम है और तुम टाइम पास कर रहे हो, यानी कि किसी दूसरे माध्यम से आप मोबाइल में टाइम वेस्ट कर रहे हो, या फिर आप किसी अन्य चीज़ों में ज़्यादा टाइम वेस्ट कर रहे हो, या आपका मन नहीं कर रहा, आप सोच रहे हो बाद में पढ़ेंगे, तो ऐसी चीज़ें मत करो। आप कम पढ़ो, चाहे दस मिनट पढ़ो, बीस मिनट पढ़ो, एक सब्जेक्ट को तीस मिनट दो, दस मिनट दो, बीस मिनट, जितना भी दो, पर आप पढ़ना शुरू कर दो, ठीक है। Physical education आप थोड़ी देर पढ़ लो, नहीं पढ़ने का मन करता वीडियोस देख लो, सपोर्टिंग मटेरियल होता है उसको उसको उठा के पढ़ लो, बहुत सारे आपके पास ऑप्शन है पढ़ाई के, ठीक है। आप कम पढ़ो पर आप डेली पढ़ो, चाहे दस ही मिनट पढ़ो पर डेली पढ़ो, पढ़ना शुरू कर दो। अगर आप अभी से दस दस मिनट भी पढ़ना शुरू कर दोगे ना, तो धीरे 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 करके जो जो तुम खो चुके हो ना जो चीज़ें, वो धीरे धीरे फिर से पहले की तरह ठीक होने लगेंगी। यानी कि जो आप बिल्कुल आपका मन नहीं करता था, आपका मन अपने आप ही करने लगेगा, ठीक है। ये चीज़ें हैं। और यही बताने के लिए मैंने आपको वीडियो बनाई है। और बहुत सारे बच्चे मुझे ये भी कहते थे, जैसे हमने इंग्लिश की रामबाण सीरीज स्टार्ट की है, ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर पॉलिटिकल की स्टार्ट कर दो, हिस्ट्री की स्टार्ट कर दो, ज्योग्राफी की स्टार्ट कर दो, अदर सब्जेक्ट की स्टार्ट कर दो। तो मैं आपको बताऊं, देखो हमने एपिसोड के नाम से लास्ट ईयर भी बनाए थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्लीज़ आप एपिसोड को ज़रूर देखो। आपके लिए हिस्ट्री के एपिसोड बनाए हैं, पॉलिटिकल के एपिसोड बनाए हैं, ज्योग्राफी के बनाए हैं, हिंदी के भी बना रखे थे, अदर ज़्यादातर सभी सब्जेक्टों के बनाए हैं। उसमें आपको फ़ायदा क्या होगा, देखो वो जो वीडियो होती है एपिसोड की बहुत बड़ी नहीं होती, दस से बीस मिनट की वीडियो होगी एक एपिसोड। अगर आप एक एक एपिसोड करके देखना शुरू करोगे तो उसमें मैंने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो सारे करा रखे हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं वो मैंने आपको सारे करा रखे हैं। और अगर आप इन क्वेश्चनों को धीरे धीरे देखते रहते हो, सुनते रहते हो, समझते रहते हो, तो आप कहीं ना कहीं टच में रहोगे पढ़ाई के। अगर आपने बिल्कुल पढ़ना छोड़ दिया है तो फिर आपको बाद में प्रॉब्लम होगी। और मान लो नहीं होता एग्जाम या कोई भी दिक्कत होती, कम से कम ज्ञान तो है, नुकसान थोड़ी दे जाएगा तुम्हें। मान लो अगर आपने पढ़ाई कर ली तो वो कोई आपके लिए नुकसान थोड़ी ना आपको पहुंचाने वाला है, तो इसलिए करते रहो, ठीक है। पॉलिटिकल जैसे ही एग्जाम की डेट वगैरह आती है, हम आपको और आगे कंटिन्यू कर देंगे, लेकिन उससे पहले जो बची हुई चीज़ें हैं, हम थोड़ा एक बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, उसमें बिजी हैं, ठीक है। जैसे कि आपके हिस्ट्री का सपोर्टिंग मटेरियल का सॉल्यूशन बना रहे हैं, पहले वो पूरा का पूरा सॉल्यूशन बना देंगे आपका, क्योंकि अभी तक किसी ने प्रोवाइड नहीं करा है। और सी बी एस ई की तरफ, सॉरी, जो दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से आपको सपोर्टिंग मटेरियल हिस्ट्री का मिलता है वो अनसॉल्व मिलता है, तो उस पर काम कर रहे हैं। इंग्लिश मीडियम पे कुछ काम कर रहे हैं, हम थोड़ा बिजी हैं लेकिन आपके लिए काम कर रहे हैं। वीडियो अचानक से आनी शुरू हो जाएगी किसी भी दिन, ठीक है। लेकिन जब तक आप क्या करो, एपिसोड की वीडियो देख लो, बस एक कंसिस्टेंसी बना लो, दस मिनट पंद्रह मिनट पढ़ते रहो, धीरे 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 करके ठीक होने लगेगा सब कुछ। और एग्जाम डेट मान लो कभी आ जाती है महीने दो महीने तीन महीने बाद, और पेपर हो जाते हैं, तब आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। यही कहना चाह रहा था मैं आपको इस वीडियो से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को जय हिंद जय भारत। कोई दिक्कत हो, अभी भी कोई परेशानी हो तो आप कमेंट में लिखो, उस पर एक वीडियो बना दूंगा। मैंने कल सभी की कमेंट पढ़ी है जितनी भी उस वीडियो में कमेंट आई थी, तो उसी के रिप्लाई में मैंने आपका ये टाइम टेबल छोटा सा ये वीडियो बनाया था। आज अगर इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम है तो आप बताओ, उस पर भी अगर देखा जाएगा तो एक वीडियो बना देंगे।